स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel ITI technical course में। दोस्तों ये paper all India trade test computer based test है, जो कि ऑनलाइन एग्जाम होता है आईटीआई स्टूडेंट का, उनकी आंसर की है। और इसका ट्रेड का नाम है इलेक्ट्रीशियन। यदि आप इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई कर रहे हो, फिटर से आईटीआई कर रहे हो, तो ये मैं आपको वीडियो में सिर्फ वर्कशॉप कैलकुलेशन के 20 क्वेश्चन का सोल्यूशन बताऊंगा। और जो ट्रेड थ्योरी का 40 क्वेश्चन का था उसका पहले ही अपलोड कर दिया गया है, तो आप लोग ज़रूर देख लेना कि ऑनलाइन एग्जाम पे यानी CBT पेपर पे कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं और आपको तैयारी कैसे करनी है। अब कुछ सिलेबस में चेंजेस भी हो गए हैं। 50 के थ्योरी देगा, 25 के वर्कशॉप कैलकुलेशन देगा, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के भी कुछ क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको देखने को। तो इसके पहले का पैटर्न जो था उसमें से 40 क्वेश्चन ट्रेड थ्योरी के थे और वर्कशॉप कैलकुलेशन के 20 क्वेश्चन होते थे 2020 में जो एग्जाम हुए थे। तो आप लोगों को क्वेश्चन देखने से लेवल पता चल जाएगा कि क्वेश्चन पे प्रश्न कैसा आता है क्वेश्चन पेपर पे और उसका आंसर क्या होता है, क्योंकि यहाँ पे आंसर की भी दी गई है। क्वेश्चन तो दिया गया है, साथ साथ में आंसर भी दिया गया है, तो आप लोग दोनों देख लेना। ठीक, चैनल पे आप लोग नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि किसी भी प्रकार के पेपर अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और इसके पहले जो निमी पेपर पैटर्न से आधारित क्वेश्चन पेपर है वो भी अपलोड कर दिया गया है। चलिए आते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पे, जो मैथ का क्वेश्चन आज का है, 41 नंबर क्वेश्चन से आपको मिलेगा और मैं वहीं पे सीधे ले चलता हूँ आपको सी। और 41 नंबर क्वेश्चन की यदि बात करें तो 41 नंबर क्वेश्चन बहुत सरल आया था और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। मैं क्वेश्चन पढ़ के बता देता हूँ कि 41 नंबर क्वेश्चन पे क्या आया था। ठीक, लिखा है, जो इंजन चलती भागों में स्नेहक तेल का उपयोग करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? राइट आंसर होगा बी नंबर, घर्षण को कम करने के लिए। सबको मालूम है जो तेल हम लोग डालते हैं इंजन में या बैरिंग में, तो घर्षण कम करने के लिए ही ऑयल का यूज करते हैं ताकि लुब्रिकेट हो जाए और हमारा घर्षण कम हो। Right answer is B number correct होगा। दोस्तों यहाँ पे आंसर गलत और सही दोनों का जवाब दिया रहेगा आपके पास। मैं आप सही सही आंसरों का जवाब बताऊंगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर कौन सा है, आप लोग ज़रूर देखना। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन ये कह रहा है घर्षण बल पर कौन सा निर्भर करता है? जो घर्षण बल होता है उसमें कौन सा निर्भर करता है? राइट आंसर बी नंबर होगा, संपर्क surface. Right answer B number. Next question है, स्नेह को बनाए रखने के द्वारा एक मशीन की दक्षता का कारण बनता है। राइट आंसर ए नंबर होगा, बढ़ती है। Correct answer is A number. अगला क्वेश्चन दिया गया है, यदि घर्षण गुणांक एम बराबर zero point zero one two five है तो किसी वस्तु का भार तीस के जी के बल द्वारा स्थानांतरित किया जा सकता है। इसका राइट आंसर होगा डी नंबर चौबीस सौ के जी। ठीक, किसी स्टूडेंट ने गलत आंसर लगा दिया था, ए नंबर वो लगाया है, उसको बारन आंसर आ रहा है। फार्मूला एफ बराबर एम आर आप कर सकते हो, इसके माध्यम से आप निकाल सकते हो एम का कितना है और एम बराबर ये है, एफ यानी फोर कितना के जी वजन है, तो आप आसानी से निकाल सकते हो। ठीक, एफ बटे एल के माध्यम या एम के माध्यम से भी निकाल सकते हो। अगला क्वेश्चन है, इसका जो सोल्यूशन आप करोगे तो तीस बटे zero point zero one two five से डिवाइड कर दोगे तो इसका आंसर राइट आ जाएगा चौबीस सौ के जी। अगला क्वेश्चन देख लो, हो गया, आयताकार पिंड के गुरुत्व का केंद्र क्या है? जो आयताकार पिंड के जो गुरुत्व का केंद्र होता है वो है सी नंबर। इसका जो राइट आंसर होता है, जिससे आयताकार है, इसका जो गुरुत्व का केंद्र, गुरुत्व यानी सेंटर का पूछा गया, सेंटर का जो केंद्र का पूछा है, इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, इसके विकर्णों के चौराहे के बिंदु पर। ठीक, अगला क्वेश्चन है, चक्र का सबसे बड़ा चाप को क्या कहते हैं? सबको मालूम होगा, चक्र जो होता है सर्कल, उसके सबसे बड़े चाप को अपन लोग व्यास कहते हैं। राइट आंसर होगा B number diameter. Correct answer is B number. अगला है, यदि वृत्त का क्षेत्रफल अठहत्तर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर है तो वृत्त का व्यास क्या है? इसका राइट आंसर बी नंबर होगा दस सेंटीमीटर। ठीक, अब वृत्त का निकालने के लिए आपको फार्मूला पता होना चाहिए, टी पाई आर स्क्वायर होता है बराबर अठहत्तर पॉइंट फाइव। ठीक, इसके माध्यम से बटे में आप तीन कर दोगे तो इसका राइट आंसर आ सकता है, बहुत आसानी से आप निकाल सकते हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है, five A square B X eight A square B cube का गुणन मान क्या है? अब इसका भी फार्मूले से आप निकाल सकते हो, फोर ए स्क्वायर वाले से। बहुत सरल क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे तो आप लोग तैयारी कर लेना, इसी तरह के क्वेश्चन पेपर आपको मिलेंगे। इसका राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लो, जीरो की घात में उठाए गए किसी भी संख्या का मूल्य क्या होता है? जीरो की घात में उठाए गए किसी भी संख्या का जो मूल्य होता है वो होता है एक। Right answer is a B number. अगला दिया है ए क्यूब माइनस बी क्यूब का मान। अब आपको मालूम होना चाहिए ए क्यूब और बी क्यूब का मान। इसका राइट आंसर तो बी नंबर दे रहा है, A minus B, A square plus B square plus A B.
इस वाले इसका answer right answer B number correct हो जाएगा। अगला है, इनमें से कौन सा थर्मोप्लास्टिक सामग्री है? थर्मोप्लास्टिक जो सामग्री है वो नंबर डी नंबर है, विनाइल पॉलीमर, थर्मोप्लास्टिक सामग्री इसको बोलते हैं। अगला है, कौन सा बल क्रैंक शाफ्ट पर कार्य करता है? जो क्रैंक शाफ्ट होता है उसमें कार्य करता है, बल फोर्स की बात कर रहा है। इसका राइट आंसर होगा डी, बी नंबर थर्मल्स। अगला है, टेम्परिंग प्रक्रिया करते समय एक धातु के टुकड़े को 250 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाता है तो उस धातु के टुकड़े का रंग क्या होगा? राइट आंसर होगा भूरा यानी ब्राउन। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन की यदि बात किया जाए तो अगला क्वेश्चन ये है, ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया क्या है? ऊष्मा उपचार, इसका राइट आंसर होगा ए नंबर, संरचना और गुणों को बदलने के लिए हीटिंग और कूलिंग की प्रक्रिया। ठीक, अगला क्वेश्चन है, एसपी का विस्तृत रूप क्या है? राइट आंसर होगा C number, selling price. SP कितना में सेल किए, कितने प्राइस का था, विक्रय मूल्य जिसको बोलते हैं। अगला है, आई किसको निरूपित करती है? सबको मालूम होगा, आई जो होती है इंस्टेंट इंटरेस्टेंट को निरूपित करती है। अगला क्वेश्चन है, साधारण ब्याज क्या होगा यदि आर एस बारह हज़ार की धनराशि पंद्रह सौ साठ में पंद्रह हज़ार छः सौ में बन जाती है तो ब्याज पूछा है, इसका राइट आंसर छत्तीस सौ रुपये। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कौन सा प्राधिकरण दरों के अनुसूची को प्रकाशित करता है? अनुसूची प्राधिकरण की बात कर रहा है, इसका राइट आंसर होगा सरकारी विभाग, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जिसको बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, कच्चे लोहे में कौन सी अशुद्धता इसे कठोर और भंगुर बनाता है? इसका राइट आंसर होगा बी नंबर सल्फर। ठीक, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा सल्फर। सल्फर जो होती है कच्चे लोहे में अशुद्धता मिलाने से कठोर बना देती है। अगला क्वेश्चन, पुस्तक का नाम क्या है? पुस्तिका का नाम क्या है जिसमें विभिन्न दरों का संकेत दिया गया है? साठ नंबर जो दिया गया है, इसका जो राइट आंसर होने वाला है डी नंबर होगा मूल्य सूची। उस पुस्तक का नाम क्या होता है जिसमें बहुत सारे दर का संकेत दिया हो, दर यानी मूल्य, तो उसको अपन लोग मूल्य सूची बोलते हैं, प्राइस जिसको प्राइस। इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर करेक्ट होगा। दोस्तों ये जो वर्कशॉप कैलकुलेशन है सिर्फ बीस ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा और बीस क्वेश्चन का सोल्यूशन मैं करा दिया हूँ। आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे ही मैं अपलोड करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन प्रोवाइड हो जाए। Thank you.